हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूँ रोली, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल jeera kitchen में। आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी स्टफ्ड मूली के पराठे की रेसिपी लेकर आई हूँ। मूली के सीज़न में तो mooli ka paratha ना बने ऐसा हो नहीं सकता, सभी को पसंद आता है, बहुत ज़्यादा पसंद आता है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस समय मार्केट में तो बड़ी बड़ी मूलियाँ आने लग गई हैं, तो मैं तो आपको बस अभी तीन मूली का बनाकर दिखा रही हूँ। तीन मूली में कम से कम छः पराठे बहुत ही आराम से बन जाते हैं। तो ये मत सोचिए कि बहुत थोड़ी मूली है तो कितना बनेगा, इतनी मूली में छः पराठे बहुत ही आराम से बन जाएंगे। तो आपको सबसे पहले मूली को अच्छे से धुलकर छील लीजिए। छीलने के बाद आप ये देख रहे हैं, इसे कद्दूकस कर लीजिए। मीडियम साइज़ वाला जो होल होता है ना, उससे आप कद्दूकस कीजिए, ना बहुत बड़े वाले से ना बहुत छोटे वाले से। तो आप ये देख रहे हैं, सारी मूली को मैं कद्दूकस कर ली हूँ। mooli ka paratha बहुत लोगों को पसंद आता है, बहुत लोगों को नहीं पसंद आता, लेकिन अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो आज के बाद ऐसा हो नहीं सकता कि आपको mooli ka paratha पसंद आए। सबसे पहले आप, आप देख रहे हैं ना, इसका सारा पानी ऐसे निकाल दीजिए, क्योंकि भरवा mooli ka paratha बनाने में अगर पानी नहीं निकालेंगे ना तो फिर बहुत ज़्यादा मतलब बन ही नहीं सकता। बिना पानी निकाले तो असंभव है इसको बनाना। मतलब पानी तो निकाल दीजिए। अब पानी निकालने के बाद आप ये देख रहे हैं एकदम सूखा सूखा हो गया है। अब मैं आटा लगा लेती हूँ। आटा लगाने के लिए ना जो पानी हम उसका निकाल कर रखे हैं मूली का ना, उसे फेंकना नहीं है, क्योंकि सारा फ्लेवर तो उसी में है। उसी पानी से हमें आटा लगा लेना है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा पानी डालना वही डालना। मैं कोई अजवाइन या घी यहाँ पर नहीं डाल रहे हैं। अगर आप चाहते हैं अजवाइन या घी का मोयन देना तो आप डाल सकते हैं, लेकिन ठंडी के सीज़न में इतनी ज़्यादा बार पराठा बनता है, लगभग रोज़ ही नाश्ते में पराठा बनता है, तो मैं इसलिए जहाँ स्किप कर सकती हूँ वहाँ स्किप कर देती हूँ। लेकिन अगर आप नहीं चाहते, आप चाहते हैं कि बिल्कुल आपका खस्तेदार पराठा बने, तो आप अजवाइन और लगभग डेढ़ चम्मच देसी घी या रिफाइंड ऑयल का मोयन दे सकते हैं। तो आप देख रहे हैं बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे। धरी, हरी धनिया थोड़ी अच्छी क्वांटिटी में डालना है, और आधा चम्मच चाट मसाला और लगभग तीन चार पिंच के बराबर ये लगभग हल्दी है, इसे डाल देंगे। सबको डालकर अच्छे से मिला देंगे। और तीन ही पिंच किलो और लाल मिर्च पाउडर है। देखिए लाल मिर्च पाउडर आप चाहें तो स्किप करके हरी मिर्च डाल दें, मैं हरी मिर्च भी डाली हूँ और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर भी डाली हूँ। देखिए नमक आपको यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं डालना है, ये गलती मत कीजिएगा। अगर आपने नमक डाल दिया तो इसमें से पानी रिलीज होगा और फिर आपका पराठा बनते समय ज़रूर फटेगा, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो आप ये देखिए, सबसे पहले एक बड़ी साइज़ की, जब भी आप स्टफ्ड भरवा पराठा स्टफ्ड पराठा बनाइए ना, बहुत छोटा छोटा मत बनाइए, अच्छे से भरिए, बड़ा बड़ा बनाइए। जहाँ लोगों को तीन खाना है दो खाएंगे, लेकिन एकदम अच्छे से भर भर कर बड़े बड़े बनाइए तो अच्छा लगता है।
तो आप देख रहे हैं ना, पहले उसे आप ऐसे फैला लीजिए, कटोरी के शेप में बना लीजिए, उसके बाद अच्छे से भरिएगा, क्योंकि भरवा पराठा जब अच्छे से भरा होता है तभी अच्छा लगता है। तो आप देख रहे हैं अंगूठे से ऐसे दबाकर ऐसे प्रेस कर दीजिए। जो एक्स्ट्रा आटा है आप उसे निकाल दीजिए। बस आप नमक, हाँ नमक अभी दिखा नहीं पाई, लेकिन नमक जब आप कट, आटे की कटोरी में मतलब भर लीजिए मूली को, मूली के मसाले को, तब आप उसी में एक चुटकी हाथ से नमक डालकर, मतलब उसी भर का, उसी एक पराठे भर का नमक डालकर हाथ से ऐसे ऐसे मिला लीजिए, ताकि कोई दिक्कत ना हो। अगर आप पहले मिलाएंगे तो पानी छोड़ेगा, फिर बेलने में दिक्कत। देखिए मैं बहुत अच्छे से भरूँ इसलिए थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो रहा है। अगर आपका चाहते हैं कि आपका पराठा बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ना होना तो आप थोड़ा कम भरिए, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। पराठा बहुत ही टेस्टी बनता है, थोड़ा सा दिखता है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो एक बनकर तैयार हो गया। मैं आपको दूसरा भी सेम स्टाइल से बनाकर दिखा रही हूँ। सबसे पहले आप लोई में ऐसे आटा लगाकर फैला लिया कीजिए, कटोरी के शेप में कर लिया कीजिए। अब देखिए दूसरा भी पराठा मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ। देखिए मैं अच्छे से भरी हूँ तो इसलिए थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट बेलते समय हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, अच्छे से भरा हुआ पराठा ही तो सबसे ज़्यादा टेस्टी लगता है। कई पराठा मैं आपको इसीलिए बेल कर दिखा दे रहा हूँ। बहुत लोग कहते हैं कि मूली का भरवा पराठा यानी स्टफ्ड पराठा तो बेलते ही नहीं बनता, ऐसा नहीं है। देखिए बिल्कुल बन रहा, अच्छे से बन रहा, बस आप नमक का ध्यान रखिएगा। एक पराठा देखिए जो मैं पहले से ही डाल दी थी, एक तरफ से गया है। मैं यहाँ पर सरसों के तेल में बना रहा हूँ, आप चाहें तो बटर घी जिसमें चाहें उसमें बना सकते हैं, लेकिन मैं तो सरसों का तेल ही पराठे में इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ सब लोग सरसों का तेल खाना पसंद करते हैं पराठे में। तो बस मीडियम फ्लेम पर एक उलट पुलट कर दोनों तरफ सेक लीजिए। देखिए अगर आप मोयन दिए होते तब आपका पराठा यहाँ फूला फूला बनता, लेकिन कम तेल खाने की उसके वजह से मैं मोयन नहीं दी, क्योंकि जब मोयन दिया जाता है फिर वो देसी घी का ही दिया दीजिए या रिफाइंड ऑयल का। रिफाइंड ऑयल हम बहुत कम इस्तेमाल करते हैं और देसी घी का नहीं दिए इसलिए क्योंकि बहुत ज़्यादा फैटी हो जाता। तो हम हेल्दी और टेस्टी पराठा बना रहे हैं। सरसों के तेल में कोई भी पराठा हो बहुत अच्छा बनता है। तो मैं आपको देखिए दो सेक कर दिखा दी, तीसरा भी सेक कर दिखा रही हूँ। ये भरवा पराठा बहुत जल्दी बनता है। इस मूली के सीज़न में आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपके बच्चे को, आपके घर के हर मतलब फैमिली के हर सदस्य को ये बहुत पसंद आएगा। और अगर आप चाहते हैं कि mooli ka paratha बिना स्टफ्ड बिना भरवा वाला कैसे बनाएं, तो उसका वीडियो ऑलरेडी हमारे यूट्यूब चैनल पर लॉन्ग वीडियो है, आप वहां से देख सकते हैं। तो आप दही, चटनी, अचार, हरी चटनी जिससे मन हो आपका उससे खाएं, एंजॉय करें। बहुत ही टेस्टी पराठा ये बनकर तैयार हुआ है। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल पे टिक कर लीजिएगा, ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप मेरे द्वारा बनाई हुई रेसिपी का फ़ायदा उठा सके।